Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है amendment of registration. Amendment of registration को करने के बाद हम बात करेंगे cancellation of registration की एंड फर्दर ऑन हम बात करेंगे उस कैंसलेशन के रेवोकेशन की। फर्स्टली हम, हम Amendment की बात कर रहे हैं तो देखो कल हमने एक Registration किया था। Registration किया था यानी हमने एक टॉपिक किया था जहाँ पर हमने बात की थी कि Registration होता कैसे है। अब हमने Registration करवा तो लिया, बट अब उस ज़रूरी नहीं है कि आपने जो एक बार इन्फॉर्मेशन सबमिट कर दी हमेशा वो वही रहेगी। चेंजेस हो सकते हैं, आपका एड्रेस बदल सकता है, जो इन्फॉर्मेशन आपने फर्निश की है कुछ भी इसमें रिगार्डिंग चेंज हो सकते हैं। तो कोई भी चीज़ आपने जो फर्निश की है अगर उसमें चेंज हो जाता है तो आपको वो क्या करना पड़ेगा, डिपार्टमेंट के पास भी उस चीज़ों को चेंज करवाना पड़ेगा। तो उसी को बोला जाता है Amendment of Registration, यानी Registration में चेंजेस करवाने। तो जब भी आप Amendment करवाओगे यानी जब भी आप प्रॉपर ऑफिसर को इन्फॉर्म करोगे कि आपने क्या किया है, जो इन्फॉर्मेशन आपने Registration के टाइम सबमिट की थी अब वो चेंज हो चुकी है, तो वो क्या करेगा, आपके लिए एक न्यू सर्टिफिकेट बनाएगा। सर्टिफिकेट में इन्फॉर्मेशन लिखी होगी आपकी, उस सर्टिफिकेट में अब न्यू इन्फॉर्मेशन होगी तो सर्टिफिकेट भी न्यू होना चाहिए। तो जैसे ही आप प्रॉपर ऑफिसर को उन चेंजेस के बारे में बताओगे वो एक सर्टिफिकेट अमेंडेड किया हुआ बनाएगा, यानी न्यू Registration सर्टिफिकेट आपको देगा। तो जब भी आप ये Amendment करवाते हो तो कुछ Provisions हैं जो फॉलो करने पड़ते हैं, यानी कोई ऐसे नहीं है कि आपने बोल दिया और चेंज हो गया। कुछ Provisions होंगे, कुछ चीज़ें होंगी जो अप्लाई होंगी जब आप Amendment करवा रहे हो। फर्स्ट है furnishing changes in the information. Furnishing changes in the information, यानी जो आपने इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई थी उसमें अब आप क्या करवा रहे हो, चेंजेस के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हो। तो जब भी क्या होगा, कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन चाहे यानी चाहे वो रजिस्टर्ड आईडी ली हुई है उसने, यानी नॉर्मल Registration करवाया हुआ है, चाहे उसने यूआईएन जो हमने यूनिक आइडेंटिटी नंबर की बात की थी उसने वो लिया हुआ है, अगर वो दोनों में से किसी में भी चेंज करवाना चाहता है तो वो क्या करेगा, प्रॉपर ऑफिसर को इन्फॉर्मेशन देगा कि उसके जो इन्फॉर्मेशन उसने फर्निश की थी उसमें चेंज हो चुका है। और जो इन्फॉर्मेशन उसे प्रॉपर ऑफिसर को देनी है वो कब देनी है, विद इन 15 डेज देनी है। यानी जिस दिन आपका मान लो आपका एड्रेस चेंज हो गया, तो जब आपका एड्रेस चेंज होगा उसके विद इन 15 डेज आपको प्रॉपर ऑफिसर को इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि जो मेरा प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस है या जो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस है वो क्या हो गया है, चेंज हो गया है। और वो इंटीमेशन दोगे कैसे, उसके लिए आप क्या करोगे, एक एप्लीकेशन सबमिट करोगे। फिर जो आपकी एप्लीकेशन है ये जाएगी आपकी form number, form GST registration 013 में, या यानी फॉर्म नंबर थर्टीन के अंदर आप बताओगे कि आपको क्या चेंजेस करवाने हैं, कौन सी इन्फॉर्मेशन आपकी चेंज हुई है, उसके लिए एक आप एप्लीकेशन सबमिट करोगे और जो ये एप्लीकेशन होगी ये क्या होगी, साइंड होगी, यानी आप साइन करके इलेक्ट्रॉनिकली इस डॉक्यूमेंट को, इस फॉर्म को सबमिट करवाओगे जिसमें वो सारे चेंजेस लिखे होंगे जो आपको करवाने हैं। आपने इन्फॉर्मेशन फर्निश कर दी, उसके बाद जो आप चेंज करवाना चाहते हो उसकी जो प्रॉपर ऑफिसर है उसकी चेकिंग करेगा, यानी वो देखेगा कि आप जो चेंज करवाना चाह रहे हो, जो इन्फॉर्मेशन आपने दी है वो उस Amendment से सेटिस्फाई है या नहीं है। तो उसके सेटिस्फेक्शन के बेस पे वो क्या कर देगा, या तो अप्रूवल दे देगा या तो फिर रिजेक्शन दे देगा। किसकी, आपकी Amendment की। जो ये अप्रूवल या रिजेक्शन है ये आपकी स्पेसिफाई है सेक्शन 28 के सबसेक्शन 2 में। ये जब वो अप्रूवल या रिजेक्शन देगा तो जो आपका प्रॉपर ऑफिसर है वो क्या चीज़ कंसीडर करेगा, वो देखेगा कि अगर क्या है आपके जो चेंजेस हैं वो ऐसे हैं जो वारंट नहीं कर रहे कैंसिलेशन को, यानी आप कोई ऐसा चेंज करवाना चाहते हो जो माइनर चेंज है जिसकी वजह से आपके Registration के, के ऊपर फ़र्क नहीं पड़ रहा, यानी वो कैंसिल नहीं हो रहा है, ऐसा कोई रीज़न नहीं है जिससे वो कैंसिल हो जाए, तो उस केस में तो क्या होगा, वो क्या करेगा, जिस दिन उसको आपकी एप्लीकेशन रिसीव होगी उसके 15 डेज़ के अंदर अंदर आपने 13 फॉर्म में बताया था, वो 13 फॉर्म की चेकिंग करके फॉर्म 14 में, यानी फॉर्म GST Registration 14 फॉर्म में आपके जो रिक्वेस्ट थी उसको वेरीफाई करके अपना ऑर्डर इशू करेगा कि आपकी जो Amendment है वो हो गई है, और जो वो Amendment है किस दिन से मानी जाएगी कि हो चुकी है, जिस दिन आपके ने वो एड्रेस या जो भी चीज़ आपने चेंज की होगी ठीक उसी दिन से वो Amendment मान ली जाएगी। यानी आप कोई एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस कर रहे हो या आपका, आप क्या कर रहे हो, आ, कर्ता आपका बदल गया है, पार्टनर बदल गया है, बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव बदल गए हैं, डायरेक्टर्स बदल गए हैं, यानी आपका कोई भी ऐसा चेंज है जिसकी वजह से आपके बिजनेस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, यानी GST Registration पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, इस टाइप के चेंजेस को वो ईजिली अप्रूवल दे देगा और वो आपकी वैलिड हो जाएंगे उस दिन से जिस दिन वो चेंजेस हुए थे। दूसरा हो सकता है कि आपके जो चेंजेस हैं वो ऐसे हैं जिनकी वजह से फ्रेश Registration करवाना पड़ेगा, यानी मान लो आपका पैन नंबर चेंज हो गया है किसी बिज़नेस का, यानी पूरा बिजनेस ही आपने किसी और को सेल कर दिया है, तो उस केस में जो चेंजेस होंगे वो अलग तरीके से होंगे। यानी अप्रूव या रिजेक्ट तो वो इस बेस पे करेगा कि वो सेटिस्फाई है या नहीं। अब उसके बेस पे जो वो डिसीजन लेगा वो ऐसा भी हो सकता है जिसमें कोई चेंजेस नहीं हो रहे हैं खास Registration के cancellation से, उसको तो वो ईजिली क्या कर देगा, पास कर देगा। दूसरी तरफ जहाँ पर फ्रेश Registration की ज़रूरत है वहाँ पर जो चेंजेस करवाना है वो थोड़ा सा टिपिकल होता है।
तो ये क्या थे, सबसे पहले फर्निश किया आपने, फिर आपको अप्रूवल या Amendment मिली, सॉरी अप्रूवल या रिजेक्शन मिली। थर्ड है आपका इशू ऑफ शोकेस नोटिस। यानी देखो अब हम अप्रूवल या रिजेक्शन की जब बात कर रहे थे, ऐसा भी हो सकता है कि जो आपने चेंजेस करवाने के लिए रिक्वेस्ट की है वो चेंजेस के रिगार्डिंग आपने सारी चीज़ें जो डिटेल्स चाहिए थी वो ना दी हो, या कोई डॉक्यूमेंट आपको साथ में सबमिट करवाना था वो प्रॉपर ना करवाया हो या करवाया ना हो, तो उस केस में आपको शोकेस नोटिस भी दिया जा सकता है। जैसे हमने पहले बात की थी कि अगर क्या है आपके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट से आपका जो प्रॉपर ऑफिसर है वो सेटिस्फाई नहीं है तो आपसे क्लैरिफिकेशन इन्फॉर्मेशन वो मांग सकता है। वही चीज़ है कि अगर क्या है Amendment के रिगार्डिंग जो आपने इन्फॉर्मेशन डॉक्यूमेंट दिए हैं उससे वो सेटिस्फाई नहीं है तो वो क्या करेगा, जो आपका थर्ड फॉर्म है GST registration zero three form है, उसमें आपको नोटिस देगा कि आपको जो एप्लीकेशन है जो डॉक्यूमेंट है वो प्रॉपर नहीं है, तो आप क्या करो उनको कंप्लीट करो। और ये नोटिस उसे कब देना होगा, विद इन फिफ्टीन डेज देना होगा। जैसे ही ये फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर वो नोटिस आपके एप्लीकेंट को मिलेगा, उसके सात दिन के अंदर अंदर वो उसका रिप्लाई देगा। और रिप्लाई किस में देते थे हम, GST registration zero four form में, यानी जीरो फोर फॉर्म में वो रिप्लाई देगा। रिप्लाई क्या होगा, जो भी इंफॉर्मेशन जो भी डॉक्यूमेंट उससे मांगा गया था वो उसको फर्निश करवा देगा। अब हमने क्या कहा, पंद्रह दिन के अंदर अंदर तो वो नोटिस उसको भेजा, भेजना था। नोटिस मिलने के सात दिन के अंदर अंदर उस पर्सन को क्या करना है, रिप्लाई करना है उस नोटिस का। अगर वो सात दिन के अंदर नहीं करेगा तो वो रिप्लाई वैलिड नहीं माना जाएगा, आपकी एप्लीकेशन अपने आप ही रिजेक्ट हो जाएगी। उसके बाद आपका फोर्थ प्रोविज़न है रिजेक्शन ऑफ Amendment एप्लीकेशन। यानी अभी हमने बोला था कि आपने नोटिस को शोकेस किया, अगर क्या है आप कोई सेटिस्फैक्टरी रिप्लाई नहीं कर पाते हो, जो इन्फॉर्मेशन मांगी है वो नहीं दे पाते हो, तो वो क्या कर सकता है, आपका प्रॉपर ऑफिसर आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर सकता है और वो क्या कर देगा, ऑर्डर इशू कर देगा कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो कैंसिल हो गई है, जिसका रीज़न भी वो आपको बताएगा और जो कैंसिलेशन ऑर्डर है वो दिया जाएगा इन्फॉर्म GST registration zero five में, यानी जीरो फाइव फॉर्म में वो आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देगा। लास्ट प्रोविज़न है आपका डीम्ड Amendment, यानी Amendment प्रॉपर ऑफिसर ने आपकी एक्सेप्ट नहीं की है फिर भी मान लिया जाएगा कि Amendment हो गई है। वो कब होगा कि अगर क्या है एप्लीकेशन जब उसे रिसीव होगी उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर एक्शन लेना होता है आपके प्रॉपर ऑफिसर को। अगर क्या है वो पंद्रह दिन में एक्शन नहीं ले पाता है नॉर्मल केस में, और अगर उसने आपसे कोई क्लैरिफिकेशन मांगी थी, शोकेस नोटिस दिया था, तो उस नोटिस का जब आप जवाब दोगे तो उस जवाब देने के सात दिन के अंदर, यानी नॉर्मल, दोबारा बोल रही हूँ, नॉर्मल केस में फिफ्टीन वर्किंग डेज के अंदर, और अगर उसने आपसे नोटिस, नोटिस इशू किया था कि आप क्लैरिफिकेशन दो या कोई डॉक्यूमेंट दो और आपने वो सबमिट कर दिया है विद इन सेवन डेज, उसके बाद प्रॉपर ऑफिसर के पास भी सात दिन का टाइम होगा उस आपकी जो रीज़न आपने दिया है उसको दोबारा चेक करने का। तो अगर वो सात दिन में उस नोटिस के इशू करने के बाद या नॉर्मल केस में पंद्रह दिन में कुछ भी काम नहीं करता है, यानी कोई भी ऑर्डर नहीं पास करता है, ना ना एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करता है ना रिजेक्ट करता है, तो मान लिया जाएगा कि उसने एक्सेप्ट कर दी है, अप्रूवल दे दी है और आपकी Amendment हो गई है। देखो शॉर्ट में एक बार दोबारा बोल रही हूँ सारा। Amendment का मतलब है कि आप अपने Registration में चेंजेस करवा रहे हो। जब भी चेंजेस करवाने होंगे सबसे पहले आप इन्फॉर्मेशन फर्निश करोगे, जो इन्फॉर्मेशन है वो फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर देनी पड़ेगी जब आपकी वो पर्टिकुलर Amendment हुई है। फिर जो आप इन्फॉर्मेशन दोगे उसको जो आपका प्रॉपर ऑफिसर होगा वो चेक करेगा और उसके बाद वो अप्रूव भी कर सकता है और रिजेक्ट भी कर सकता है। अगर उसकी वजह से जो वो Amendment आप करवा रहे हो बिजनेस के ऊपर फ़र्क नहीं पड़ रहा, छोटी मोटी Amendment है, तो वो ईजिली आपकी अप्रूव कर देते हैं। फ्रेश Registration के केस में थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। अगर आपने जो इन्फॉर्मेशन सबमिट की है उससे आपका प्रॉपर ऑफिसर सेटिस्फाई नहीं है तो वो शोकेस नोटिस भी इशू कर सकता है कि जो उसे डॉक्यूमेंट चाहिए, जो भी वो जानना चाहता है आप उसे बताओ। अगर वो जो आप रीज़न दोगे उससे सेटिस्फाई हो जाएगा तो वो आपकी एप्लीकेशन को अप्रूव कर देगा, अदरवाइज अगर वो सेटिस्फाई नहीं होगा तो वो आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर सकता है। अगर वो विद इन और लास्टली अगर वो विद इन द टाइम एप्लीकेशन का रिप्लाई नहीं करता है तो मान लिया जाएगा कि Amendment हो गई है। यही था आपका Amendment of Registration सेक्शन 28। अब हम बात करते हैं Cancellation of Registration की। Cancellation of Registration, जो Cancellation of Registration है वो आपका स्पेसिफाई है सेक्शन 29 में। देखो Amendment of Registration में उस Registration में अमेंड हो, Amendment हो रही थी, यानी उसमें चेंजेस करवा रहे थे हम। अब बात आ रही है Cancellation of Registration की, कि वो Registration आप कैंसिल ही करवा रहे हो जो आपने करवाया था। अब वो Registration आप खुद भी कैंसिल करवा सकते हो, यानी आप एप्लीकेंट जो था, यानी जिसने अपने आप को रजिस्टर करवाया था, वो भी क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है कि उसे क्या करना है, अपने Registration को कैंसिल करवाना है। या फिर उसका लीगल हायर, लीगल हायर का मतलब होता है उसका रिप्रेजेंटेटिव, कि अगर क्या है जो आपका रजिस्टर्ड पर्सन था, अगर उसकी डेथ हो गई है तो उसका जो लीगल हायर है, जो उसका रिप्रेजेंटेटिव है, वो भी कैंसिलेशन के रिक्वेस्ट डाल सकता है। फर्स्ट ऑप्शन तो ये है कि एप्लीकेंट खुद करे या उसका लीगल हायर करे। दूसरा बाय प्रॉपर ऑफिसर, यानी डिपार्टमेंट खुद भी आपका जो GST Registration है वो कैंसिल कर सकता है अगर उसे सही लगता है। देखो किन कंडीशन में कैंसिल होंगे वो भी हम बात करेंगे अभी, बट अभी सिर्फ इतना समझो Cancellation of Registration का मतलब है या तो एप्लीकेंट एप्लीकेंट खुद या तो फिर प्रॉपर ऑफिसर अपनी मर्जी से क्या कर रहा है, आपके Registration को कैंसिल कर रहा है कि अब आपका Registration नहीं रहा, आपका जो जीएसटी नंबर है वो कैंसिल कर दिया गया है। जब भी कैंसिलेशन होगी Registration की तो कुछ Provisions हैं जो अप्लाई होंगे, यानी जैसे Amendment के टाइम पर कुछ Provisions थे जो अप्लाई हो रहे थे, ठीक उसी तरीके से कैंसिलेशन के ऊपर भी कुछ Provisions अप्लाई होते हैं। फर्स्ट है सर्कमस्टांसेस, कि किन केसेस में क्या किया जाता है, आपका Registration कैंसिल हो सकता है। Circumstances for cancellation of Registration. देखो इतनी तो हमने पहले भी बात कर ली कि एप्लीकेंट खुद भी कर सकता है और प्रॉपर ऑफिसर भी कर सकता है। ये किन किन केसेस में ये लोग कैंसिल करेंगे। फर्स्ट है in case business is discontinued, कि अगर क्या है जिस बिजनेस का आपने Registration करवाया हुआ था, जिसकी वजह से आपने जीएसटी में रजिस्टर करवाया था, वो बिजनेस या तो डिसकंटिन्यू हो गया है, यानी आपने उस बिजनेस को बंद कर दिया है, अब आप उस बिजनेस को नहीं कर रहे हो, या तो फिर आपने क्या कर दिया है, उस बिजनेस को किसी और को ट्रांसफ़र कर दिया है। तो चाहे वो ट्रांसफ़र करने का या फिर डिसकंटिन्यू करने का रीज़न कुछ भी रहा हो, चाहे उसका प्रोपराइटर की डेथ हो गई हो, आपने अमलगमेशन किया हो, मर्जर किया हो, डी मर्जर किया हो, किसी भी तरीके से अगर क्या है वो बिजनेस डिसकंटिन्यू हो गया है या किसी और को ट्रांसफ़र हो गया है, तो उस केस में हो सकता है कि वो पर्सन क्या चाहे, अब वो Registration का क्या करेगा जब उसका बिजनेस ही नहीं रहा, तो उस केस में Registration को कैंसिल किया जा सकता है। दूसरा, चेंजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी बिजनेस की जो स्ट्रक्चर थी उसमें चेंज हो गया है कि मान लो कि अब पहले कोई और करता था, अब कोई और है, अब किसी के नाम पे Registration लिया हुआ था जिसके पेन पे, अब वो बिजनेस का पार्ट नहीं रहा। अगर जो बिजनेस है वो चल रहा है लेकिन बिजनेस के कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज हो गया है तो भी Registration कैंसिल हो सकता है। And thirdly, no longer liable to be registered, कि जिस पर्सन का Registration हुआ हुआ था अब वो लायबल नहीं है कि वो जीएसटी में रजिस्टर्ड रहे, यानी उसकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो कम है स्पेसिफाइड से और वो नहीं चाहता कि वो जीएसटी के अंदर रजिस्टर रहे, तो वो भी एप्लीकेशन देके अपने आप को Registration से बाहर निकाल सकता है, यानी कैंसिल करवा सकता है। देखो बिजनेस कंटिन्यू डिसकंटिन्यू होगा, कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज होगा, तो आपका प्रॉपर ऑफिसर खुद भी आपको क्या कर देगा, आपके रिजेक्शन, आपके जो पर्टिकुलर Registration था उसको कैंसिल कर सकता है और आप एप्लीकेशन देकर भी करवा सकते हो। जब तक आपकी प्रोसीडिंग पूरी नहीं होती तब तक आप प्रॉपर ऑफिसर चाहे तो वो आपके Registration को सस्पेंड भी कर सकता है कि जब तक इसका रिजल्ट नहीं आता तब तक क्या है इसको होल्ड पे रखा जाए, यानी सस्पेंड किया जाए, इतने टाइम के लिए आप रजिस्टर्ड नहीं रहोगे। ज़रूरी नहीं है वो हमेशा करेगा, कुछ केसेस में वो चाहे तो आपके Registration को कुछ टाइम के लिए सस्पेंड कर सकता है। तो ये थी सर्कमस्टांसेस कि किन केसेस में क्या है Registration कैंसिल हो सकता है। सेकंड है cancellation of registration from retrospective effect. From retrospective effect. Retrospective effect का मतलब होता है पिछली डेट से, यानी आपने देखो एप्लीकेशन आज दी है या प्रॉपर ऑफिसर ने आपकी एप्लीकेशन अपनी मर्जी से भी कैंसिल किया है तो वो उसने आज किया है, लेकिन वो आपकी जो cancellation की डेट है वो कोई पास्ट से बता रहा है कि मान लो कि मैं, आ, मान लो आज से बीस फैब है, ठीक है, और आपका वो Registration चाहे तो वो ये भी कह सकता है कि दस जनवरी के बाद मान लिया जाएगा कि अब आप क्या है जीएसटी में रजिस्टर नहीं रहे, यानी आप दस जनवरी तक ही माने जाओगे, आपको टैक्स देना था। यानी वो चाहे तो पास्ट इफेक्ट से भी आपके कैंस-, आपके Registration को कैंसिल कर सकता है। वो कब कब होगा? Firstly contravention of provision of CGST act, यानी अगर प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि आपने सीजीएसटी एक्ट में जो लिखा हुआ है आपने उसके अगेंस्ट गए हो, तो वो चाहे आपके Registration को रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कैंसिल कर सकता है। Secondly on failure to furnish return, कि अगर क्या है आप रिटर्न को टाइम पर भरने में फेल हो जाते हो, कौन सी रिटर्न को, कि अगर आप सेक्शन टेन यानी कंपोजिशन स्कीम के अंदर टैक्स को पे कर रहे थे और लगातार तीन टैक्स पीरियड यानी तीन बार आप अपनी रिटर्न टाइम पर नहीं भर, भर पाए हो, आपने अपनी रिटर्न को नहीं भरा है, थ्री कंजिक्यूटिव टैक्स पीरियड में आपने रिटर्न फाइल नहीं की है, तो भी आपके Registration को रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कैंसिल किया जा सकता है। Thirdly no non furnished return for continuous period of six month. यानी देखो ऊपर वाला तो किसके केस में था कि आप सेक्शन टेन यानी कंपोजिशन स्कीम के अंदर टैक्स पे कर रहे हो और आपने तीन टैक्स पीरियड के लिए रिटर्न नहीं भरी। सेक्शन टेन के अलावा अगर आप किसी भी तरीके से क्या कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, यानी आप कंपोजिशन स्कीम के अंदर नहीं हो, नॉर्मल स्कीम के अंदर हो और आपने पिछले छः महीने से कोई रिटर्न नहीं भरी है, तो भी आपके Registration को रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कैंसिल किया जा सकता है। फोर्थली, नोट कमेंस बिजनेस, कि आपने क्या किया है, वॉलंटरी जीएसटी में Registration लिया था और Registration लेने के छः महीने हो गए हैं और अभी तक आपने बिजनेस को स्टार्ट नहीं किया है, यानी छः महीने तक आप बिजनेस को स्टार्ट नहीं करते हो, तो भी आपका जो Registration है रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कैंसिल हो सकता है। And lastly obtain registration by fraud, कि अगर क्या है आपने जो Registration है वो फ्रॉड करके लिया था, यानी आपने कोई गलत इन्फॉर्मेशन दी थी, मिसरिप्रेजेंटेशन की थी, कोई बात को छुपाया था या किसी भी तरीके से फ्रॉड किया था, तो उस केस में भी आपका जो Registration है रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कैंसिल हो सकता है। पहले हमने सर्कमस्टांसेस की बात की, फिर हमने बात की कि वो जो आपका cancellation है वो पिछली डेट यानी रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से भी हो सकता है। थर्ड है issue of showcase show cause notice. Issue of show cause notice का मतलब होता है कि डिपार्टमेंट क्या करेगा, ऐसे नहीं है कि जब कि वो आपका सीधा ही कैंसिल कर देगा। जब भी प्रॉपर ऑफिसर के पास रीज़न होंगे ये बिलीव करने के लिए कि आपका Registration जो है कैंसिल होना चाहिए, वो क्या करेगा, फॉर्म GST Registration 17 में आपको एक नोटिस इशू करेगा जिसमें वो आपको सात दिन का टाइम देगा उस Registration का, सॉरी उस कैंसिलेशन का जो उस आपने को नोटिस दिया गया है। दोबारा बोलती हूँ कि आपको क्या है, वो आपका सीधा सा Registration कैंसिल नहीं करेगा। जब भी उसको रीज़न प्रॉपर लगेंगे कि आपका Registration कैंसिल हो जाना चाहिए, वो क्या करेगा, आपको एक नोटिस इशू करेगा। जो वो नोटिस होगा उसका रिप्लाई आपको सात दिन के अंदर अंदर करना होगा, जिसमें आपको ये बताना होगा कि क्यों आपका Registration कैंसिल नहीं होना चाहिए। यानी अगर आप अपने Registration को कैंसिल होने से रोकना चाहते हो तो आपको प्रॉपर ऑफिसर को सात दिन के अंदर अंदर रीज़न देना पड़ेगा कि क्यों उनका Registration कैंसिल ना किया जाए। वो जो आपको नोटिस इशू करेंगे वो सेवनटीन फॉर्म में करेंगे और आप जो उसका रिप्लाई करोगे वो फॉर्म नंबर एटीन में करोगे कि जिसमें आप क्या, क्यों आपका कैंसिल नहीं होना चाहिए, वो आप फॉर्म GST Registration 18 में बताओगे। अब आपने क्या कर दिया, अपना शोकेस नोटिस दे दिया। नेक्स्ट है आपका ऑर्डर ऑन cancellation.
देखो जो आपने रीज़न शोकेस किया था, ठीक है, अगर क्या है वो उस रीज़न से सेटिस्फाई नहीं है, या फिर आपने कोई रिप्लाई ही नहीं किया है, या फिर आपने खुद ही कैंसिलेशन के लिए अप्लाई किया था, किसी भी केस में अगर आपने खुद अप्लाई किया था तो तीस दिन का टाइम होगा। अगर आपने रीज़न शोकेस किया था उससे वो सेटिस्फाई नहीं है तो जिस दिन आपने रीज़न दिया था उसके बाद तीस दिन का टाइम होगा। वो प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, ऑर्डर को इशू कर देगा, जिसमें वो क्या कर देगा, पास कर देगा ऑर्डर कैंसिलेशन का कि आपका जो Registration है वो कैंसिल कर दिया गया है, और जो ऑर्डर वो पास करेगा वो करेगा फॉर्म नंबर 19 में, यानी फॉर्म GST Registration 19 में वो क्या ऑर्डर पास कर देगा कि आपके GST Registration को कैंसिल कर दिया है। दूसरा केस क्या हो सकता है कि जो आपने नोटिस शोकेस किया था उससे वो सेटिस्फाई हो जाए, अगर क्या है वो आपके जो आपने नोटिस में अपना रिप्लाई दिया है उससे वो सेटिस्फाई है तो वो अपनी प्रोसीडिंग को ड्रॉप भी कर सकता है, यानी आपका कैंसिलेशन अब नहीं होगा, इस रिगार्डिंग भी ऑर्डर पास कर सकता है, जिसे हम बोलेंगे ऑर्डर ड्रॉपिंग द प्रोसीडिंग, कि आपने क्या किया है, एक ऑर्डर पास किया है जिसमें आपने क्या कर दी है, ड्रॉप कर दी है वो सारी प्रोसीडिंग जो कि कैंसिलेशन के लिए स्टार्ट हुई थी। अगर वो हमने क्या बोला कि अगर क्या है वो कैंसिलेशन का ऑर्डर पास करेंगे तो फॉर्म नंबर 19 में करेंगे, अगर वो कैंसिलेशन का करेंगे तो वो फॉर्म नंबर 20 में करेंगे, यानी फॉर्म GST Registration 20 में वो ये पास कर देंगे कि अब आपका Registration कैंसिल नहीं होगा। इसके बाद फिफ्थ प्रोविज़न है, ये फर्स्ट था, second, third, fourth. Fifth provision है not affect the liability of person, कि अगर क्या है आपका Registration कैंसिल हो रहा है उससे आपकी लायबिलिटी पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। कौन सी लायबिलिटी के ऊपर, कि अगर क्या है CGST एक्ट के अंदर या उसके रिगार्डिंग किसी भी जो भी आपके जीएसटी के एक्ट बने हुए हैं किसी भी एक्ट में आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन अराइज हो रहा है, यानी जिस दिन आपके जो आपकी डेट ऑफ कैंसिलेशन है उससे पहले, उससे पहले आपके ऊपर कोई भी ऑब्लिगेशन अराइज हो रहा है, कोई भी टैक्स अराइज हो रहा है, कोई भी ड्यूज़ आपकी बन रही है, तो आपका Registration कैंसिल होने से उन ड्यूज़ के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो फिर भी आपको देनी पड़ेंगी। सिक्स्थ है डीम्ड Cancellation of Registration, कि कब आपका Registration है मान लिया जाएगा कि कैंसिल हो गया है, चाहे वो कैंसिल ना भी हुआ हो। तो जैसे हमने पहले किया था कि अगर क्या है आपका जो Registration है वो S G S T act U T G S T act के अंदर क्या है, उसका कैंसिलेशन पास हो गया है, तो मान लिया जाएगा कि सी जी एस टी एक्ट के अंदर भी आपका Registration कैंसिल हो चुका है। यानी S G S T act या U T G S T act के अंदर अगर कैंसिलेशन हो जाता है तो सी जी एस टी एक्ट के रिगार्डिंग कभी कैंसिलेशन पास अभी तक ना भी हुआ हो तो भी मान लिया जाएगा कि वो हो चुका है। एंड लास्ट प्रोविज़न है pay an amount equivalent to the credit of input tax, section 29 subsection 5 कि क्या है, आपको एक अमाउंट देना पड़ेगा equal to credit of input tax. कौन सा टैक्स ये कह रहे हैं कि अगर क्या है जिस टाइम आपका Registration कैंसिल होगा उस टाइम आपके पास हो सारा सामान तो आपका बिका हुआ नहीं होगा, कुछ स्टॉक पड़ा होगा, तो जो वो स्टॉक पड़ा होगा चाहे रॉ मटेरियल का, चाहे सेमी फिनिश गुड्स का, चाहे फिनिश गुड्स का, उसके रिगार्डिंग आपने आईटीसी क्लेम कर लिया होगा, यानी उस सामान को खरीदते हुए आपने इनपुट पर कुछ टैक्स दिया होगा, उस परचेज पर टैक्स दिया होगा, जिसको आपने पहले अपने आउटपुट पर हो सकता है एज अ डिडक्शन ले लिया हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता कि हम जो सामान जब वो बेचेंगे तभी उसकी डिडक्शन लेंगे। आपने इनपुट पर टैक्स पे किया था तो आप उसकी डिडक्शन पहले ले चुके होगे, तो आपने जितनी भी उस पर्टिकुलर स्टॉक के रिगार्डिंग डिडक्शन ली होगी, अब आपका Registration कैंसिल हो जाएगा तो इसका मतलब वो स्टॉक उस बिजनेस में यूज़ होगा ही नहीं। जब उस बिजनेस में यूज़ नहीं होगा तो वो डिडक्शन आपको नहीं लेनी चाहिए थी। तो जितना भी आपने Input tax Credit लिया था उस स्टॉक के रिगार्डिंग, वो सारा सारा विद इंटरेस्ट आपको डिपार्टमेंट को देना पड़ेगा। यानी pay an amount equivalent to the credit of input tax, यानी जितना भी इनपुट टैक्स आपने उस स्टॉक कैपिटल गुड्स के रिगार्डिंग लिया था, जिस दिन आपका कैंसिलेशन होगा ठीक उससे पहले वाले दिन जितना आपके पास स्टॉक है उसके रिगार्डिंग जो भी आपने लिया होगा वो सारा विद इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा। या आप अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर या इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर किसी के थ्रू भी दे सकते हो, बट आपको देना पड़ेगा। मेनली यहाँ पर दो चीज़ें कंसीडर होती हैं, एक तो आपने जितना उस पर आईटीसी क्लेम कर लिया होगा जो नहीं करना चाहिए था, दूसरा जो स्टॉक पड़ा है कि अगर उसको आज बेचोगे तो उसके ऊपर कितना टैक्स बनेगा, दोनों में से जो भी हाई होगा वो आपको डिपार्टमेंट को पे करना होता है, क्योंकि आपने गलत ले लिया था तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप इसको वापस करो। पर रूल क्या बना हुआ है कि ये या फिर जितना बचा हुआ स्टॉक है उसके ऊपर जितना टैक्स बनता है, दोनों में से जो भी हाई है वो आपको डिपार्टमेंट को देना पड़ेगा, तभी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कंप्लीट मानी जाएगी।
ये था आपका Cancellation of Registration. पहले हमने बात की सर्कमस्टांसेस की, फिर हमने बात की रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से भी हो सकता है, आपको नोटिस शोकेस भी करना पड़ सकता है, उसके बेस पर आपका कैंसिलेशन का ऑर्डर भी पास हो सकता है या प्रोसीडिंग भी ड्रॉप हो सकती है। इससे आपकी लायबिलिटी पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर C G S, S G S T act या U T G S T act के अंदर कैंसिलेशन हो जाता है तो मान लिया जाएगा C G S T act के अंदर भी हो गया है। और जितना भी आपके पास स्टॉक पड़ा होगा उसके रिगार्डिंग आपने जितना I T C लिया है या जितना उस पर टैक्स बनता है, दोनों में से जो भी हाई है वो आपको डिपार्टमेंट को पे करना पड़ेगा। अब हमारा लास्ट टॉपिक है revocation of cancellation of registration, कि जो आपने कैंसिलेशन करवाया है यानी जो आपका Registration जो है कैंसिल होने जा रहा है, आप उसका रेवोकेट, रेवोकेट का मतलब होता है उसको रोकना, कि आप उस कैंसिलेशन को रोक सकते हो या नहीं रोक सकते हो, उस रोकने के procedure को बोला जाता है रेवोकेशन, यानी cancellation of cancellation of registration. ये आपका सेक्शन 30 में प्रेस्क्राइब है, यानी रोकना किसको, कि आपका जो Registration प्रॉपर ऑफिसर कैंसिल कर रहा है, आप क्या कर रहे हो, उसको रोक रहे हो कि मेरा Registration कैंसिल मत करो। तो जब भी रेवोकेट करेगा कोई प्रोसीडिंग्स को, यानी उसका Registration कैंसिल हो रहा है और वो उसको रोक रहा है, तो उसके रिगार्डिंग कुछ Provisions हैं जो उसे फॉलो करने पड़ेंगे। फर्स्ट है टाइम लिमिट, कि कितना टाइम होगा उसके पास उस कैंसिलेशन के ऑर्डर को रोकने का। Time limit and form for applying revocation. देखो, कोई भी एप्लीकेंट जो क्या करना चाहता है, अपने कैंसिलेशन को रेवोकेट करवाना चाहता है, उसे क्या करना पड़ेगा, जब उसके कैंसिलेशन का ऑर्डर पास होगा कि उसका रजिस्टर, Registration कैंसिल हो रहा है, तो उसके 30 डेज़ के अंदर अंदर उसे अप्लाई करना पड़ेगा उसके रेवोकेशन के लिए, यानी 30 दिन के अंदर अंदर उसे एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ेगी कि उसका कैंसिलेशन ना किया जाए। और जो वो एप्लीकेशन देगा वो, वो देगा फॉर्म GST Registration 21 में, 21 फॉर्म में विद इन 30 डेज उसको एप्लीकेशन देनी पड़ेगी। अब आपके एप्लीकेशन देने के बाद बात आएगी कि अब प्रॉपर ऑफिसर क्या करता है, यानी वो आपके जो आपने एप्लीकेशन दी है रिगार्डिंग रेवोकेशन ऑफ कैंसिलेशन, तो उसका वो क्या करता है, order on revocation of cancellation of application. तो अब क्या है कि अगर क्या है जो आपने पर्टिकुलर एप्लीकेशन दी है उसमें जो आपने रीज़न बताया है, अगर वो उससे सेटिस्फाई है, यानी उसे आपने जो बताया कि क्यों आपका Registration कैंसिल नहीं होना चाहिए, उससे वो सेटिस्फाई है, तो वो क्या कर देगा, ऑर्डर दे देगा किसका, कि रेवोकेट कर दी जाए आपकी कैंसिलेशन, कि अब आपकी कैंसिलेशन नहीं होगी, आपका जीएसटी नंबर कैंसिल नहीं किया जाएगा।
अगर वो क्या करना चाहता है, कैंसिलेशन को रेवोकेट करना चाहता है प्रॉपर ऑफिसर, तो वो क्या करेगा, जिस दिन एप्लीकेशन उसके पास आई थी, जो आपका एप्लीकेंट है उसके पास तीस दिन थे, तीस दिन के अंदर अंदर उसने एप्लीकेशन दी, एप्लीकेशन रिसीव होने के बाद प्रॉपर ऑफिसर के पास भी तीस दिन होंगे ये ऑर्डर पास करने के लिए कि वो कैंसिलेशन को रेवोकेट करना चाहता है, और जो वो रेवोकेशन के रिगार्डिंग ऑर्डर पास करेगा वो करेगा फॉर्म GST registration 22 में। ठीक है, यानी अगर वो आपकी एप्लीकेशन के रीजन से सेटिस्फाई है तो वो रेवोकेट कर देगा, और अगर क्या है वो सेटिस्फाई नहीं है तो वो क्या करेगा, ऑर्डर पास करेगा किसका, रिजेक्शन ऑफ एप्लीकेशन का, कि आपने जो एप्लीकेशन डाली थी कि आपका Registration नंबर कैंसिल ना हो, उस एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया जाता है, यानी आपका रेवोकेशन नहीं होगा, आपकी Registration को कैंसिल किया जाएगा। अगर वो रिजेक्ट करता है आपकी एप्लीकेशन को तो जो रिजेक्शन के रिगार्डिंग जो वो आपको ऑर्डर देगा, जो नोटिस देगा, वो देगा फॉर्म GST registration 05 में। यानी तीस दिन के अंदर अंदर फॉर्म 21 में आपने अप्लाई किया, अगर वो उससे सेटिस्फाई है तो एप्लीकेशन रिसीव होने के तीस दिन के अंदर फिर वो 22 में आपकी एप्लीकेशन को अप्रूव कर देगा कि आपका Registration कैंसिल नहीं होगा, और अगर वो सेटिस्फाई नहीं है तो वो आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देगा। थर्ड प्रोविज़न है डीम्ड कैंसिलेशन, यानी आपकी जो रेवोकेशन है वैसे तो वो अभी भी चल रही है, लेकिन फिर भी मान ली जाएगी कि रेवोकेशन हो चुकी है Cancellation of Registration की। वो कब, अगर क्या है S G S T act या U T G S T act के अंदर आपकी जो Cancellation of Registration है वो रेवोकेट हो चुकी है तो मान लिया जाएगा कि वो सी जी एस टी एक्ट के अंदर भी हो गई है। यही था आपका revocation of cancellation of registration कि विद इन द टाइम आप अप्लाई करोगे, फिर आपका प्रॉपर ऑफिसर रीज़न किसको सेटिस्फाई होगा तो आपकी बात मान लेगा, अदरवाइज एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। और अगर क्या है S G S T act या U T G S T act के अंदर रेवोकेशन हो गया है तो मान लिया जाएगा कि सी जी एस टी एक्ट के अंदर भी हो गया है। ये थे आपके amendment, cancellation and revocation of cancellation of registration. I hope clear हुआ होगा टॉपिक। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.